नमस्ते दोस्तों केम चहो मजामा मैं संजय न्यूटरिस गार्डेनिंग एंड ब्लॉक चैनल पर आपका स्वागत करता हूं तो आज मैं अपने गार्डन के अपडेट देने जा रहा हूं गार्डन वो भी तो मेरे प्लांट सबको दिखाऊंगा और देखिए क्या-क्या कंड का मने प्लांट से कि है कि इंग बासके में लगा हुआ पॉदा मेरा कितने अच्छे से ग्रोग कर रहा है इसके साइड में यहां पे चैन प्लांट एंच में छोट हप्लांट कितने निकलका आये हैं तो सुक oral यह को तสान्य यह सबक्राइट से और यहां जो इसको में उसल म सब नहीं कर दिया यहां पर इसको करेंग कर दिया तो इस तरह प्लांट कि तरह प्लांट और इसकी पत्ती साइस कितनी बड़ी है कि चैट यह बड़े से प्लास्टिक के बकेट में लगा हुआ है जीस से 27 की बकेट हो कि प्लास्ट्टी की बाल्टी उसमें लगा हुआ है यह साई भीवी प्लांट प्रून कर दिया पूरा और यह कलांच होए है दूसरी कलांच है उस तरफ पड़े यहां पर जेड प्लांट है बड़ा और यह लिखे पेंडानंस प्लांट है और यहां प्लांट है दूसरी वराइटी वाला और करीपता का प्लांट यहां पर लगा हुआ है दिखेंगे इसकी हाइट और यहां भी स्पाइडर प्लांट और पत्थर जट्टा जेट प्लांट वैसे सब कटिंग लगी हुई है अंदर यहां पर मनी प्लांट और इजा सारे स्नेक प्लांट लगे हुए यह सब स्नेक प्लांट है और यह ट्रेसी ना यहां पर और स्नेक प्लांट है यह जीजी प्लांट और यहां जो मैंने अडेरियम के सीड्लिंग लगाई थी वो ट्रेय ऐसा ही पड़ी है तो दिखें इसमें चार-पांच प्लांट ऐसा ही पड़े रहे हैं जिसको मैंने अब त कि और यहां पर करांचोय है कि इतर सारे अडेनियम है कि कुछ-कुछ पौदों में अब भी फ्लावरिंग हो रही है अभी अडेनियम में क्या करना है आपको जितने भी पीले पत्ते दिखे सुखे फूल उन सबको हटा लेना है पौदे से अलग कर लेना है कि यहां पर भी बहुत संदर फ्लावर के लिए हुए है और यह जो बड़ा वाला प्लांट है हमारा उनमें भी फ्लावरिंग हो रही है कलिया भी सब में बनी हुई है देखिए यह जो ग्राप्टेड है जो बड़ा प्लांट मैंने ग्राफ्ट किया था उनमें भी देखिए अब कलिया भी बनी है और फ्लावरिंग भी हो रही है यह मरून वाला स्वारी परपर खिला हुआ है देखिए और यह यह मरून आपको डार्क रेड़ एक हम दिख रहा है और यहां पर यह सब ग्राप्टेड है अब मेरे कुछ कटिंग भी मैंने यहां पर रिपोर्ट करके रखी है कि नर्शरी से में लाया था मतर प्लांट मैं दिखा तो मैं भी देखिए अब कलिया अभी फ्लावरिंग खत्म होई तो दूबारा कलिया बनने लगी है कि तर्दियों में क्या है कि हरे नमें हमें हर बार इस तरह इसका कोडेक्स है वह दबा की चेक करते रहना है कि करिंग हम और वाटरिंग की वैसे कुछ कि रोट तो नहीं हो रहा अंदर क्योंकि अभी हमारे यहां दो दिन हुआ बारिस हुए थी बहुत तेज इसी वससे मैंने पानी भी नहीं दिया दो दिन से यह कनेर प्लांट है कि यह भी कनेर है यहां पर और यह सारी अडेनियम के सिटलिंग है सब को मुझे रिपोर्ट करना है अभी अभी तो नहीं फरवरी में करूंगा अब ताइम मेरे पास है नहीं कुछ पॉलिवेक बॉलिवेक कि ऐसे मैंने अभी रहने दिया है देखिए सबकी अच्छी है अभी सर्दिया चल रहे फिर भी नहीं नहीं ग्रोध हो रहे यह सब में और कोडेक्स भी दिरे-दिरे बनने लगा है यह ज्यादा प्लांट है सब में यहां पर भी आटेनेम के सेटलिंग मैंने लगाई थी द कि यहां पर यह सब सेटलिंग है यह नीचे वाली सेटलिंग है जो उपर है मैंने सब ग्राफ्टेड अटेने में इसको ठीक करना एक ब्रांच पर ग्राफ्टिंग बाकी है यहां पर ग्राफ्टिंग कर दूंगा यहां पर देखे यह से यह लो पतिया हो रही हो उनको आप हटा लीजिए यह वाइट कलर है यह दिखें वाइट एक पौदा है वाइट का मेरे पास जब मैंने ग्राफ्ट किया था दूंए पहले तो मैं फर्वरी में और इसके प्लांट बनाऊंगा तो यह देखें यहां वाइन पर सारे फ्रेढस रटे डेनियम है यह मने बंसाइड में लगाया हुआ हैला प्लांट डेनियम का और यह देखें एशार इसे हैं इसहां का पाप सारे फ्रेढस हैं जो देकंड किये तो इससे ब सुर hippya थी और बाकई फेल हो गएती तो यह फेल हुer ही ब्रांच यह सब मेर्स्जी और दर ग्राफ्टिंग कर दूकर तुण हूं इधर साब एं में जो कुत तो लगे हुए बहुत उपार्य यह का टिंग से लगा हुआ है यह यह दिन और यहां प्लांट खराब हो गया सब्सक्राइब और यह देखिए संफ्लावर अब सुपने लगा है और यह कॉप्सकॉम है कि यहां तुल्सी जी के पॉदे सब लगे हुए है इधर हिबिस्कस है दीथ संफ्लाइब शब्सक्राइब सब्सक्राइब दोनों प्लांट में बहुत सब्सक्राइब गना हो गया था इसलिए कि ये ती यह कानेर है चिश्में नहीं नहीं अब श्थरय का सब्सक्राइब है उपर से और ये देख सकते हो ट्रेंगल हार्ट है येलो वेरा इतर हमारी जो देशी वारे विनका है वो पिंक और वाइट भी आपको दिखा है और ये चंपा चंपा में भी फ्लावरिंग हो रही है प्लावरिंग बढ़ा हो गया है चंपा भी और यहां पर बर्गत की कटिंग मैंने लगाए थी जब मैं बर्गत का बहुत साइब ना रहा हूं उसकी कटिंग मैंने कट करके तो देखे यह भी हमारी ग्रोव हो गई है नई नई पतिया निकलने लगी है और यहां पर बोगन वेलिया है तो बोगन वेलिया में भी देखिए फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है सब ब्रांच पर कलिया बन रही है यह प्लानट को मैं छोटा साई रखता हूं पूरुन करता रहता हूं जैसे फ्लावरिंग का बॉनसाई यह कैना लेली है इधर और कनेर है यह मंदर ऑफ थाउजन है और पीछे की तरफ यह देखिए कि यह हमारा बड़ी पत्तियों वाला हमारा पत्थर चट्टा प्लांट तो उनमें देखिए फ्लावर आये अब कितने ज्यादा फ्लावर के लिए और यहां पर है नाक चमपा और पीछे की तरफ स्वांग ओफ इंडिया से ट्रेसी ना भी बुलता है यह देखिए इस तरफ मेरा गार्डन है तो आपको मेरा गार्डन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएगा और अच्छा लगा हो तो प्लेस वीडियो को लाइक कर और अपने दोस्तों के साथ ही वीडियो शेयर करना मत पूलिए का तो आज के लिए इतना ही ओके फ्रेंड बाई